हरियाणा में विधानसभा चुनाव के परिणाम सामने आने के बाद से ही एक बड़ी होड़ भारतीय जनता पार्टी में मच चुकी है कि आखिरकार मुख्यमंत्री के पद पर कौन विराजमान होगा, किसके सर सजेगा मुख्यमंत्री का ताज। जहां भारतीय जनता पार्टी में nayab singh saini के चेहरे पर चुनाव लड़ा गया, तो वहीं चुनाव नतीजे आने के बाद से ही anil vij और raoinderjeet singh बड़ा दावा ठोक रहे हैं। जहां मुख्यमंत्री पद को लेकर भारतीय जनता पार्टी में स्थिति स्पष्ट नहीं है, तो वहीं दूसरी तरफ कुरुक्षेत्र के लाडवा विधानसभा सीट से चुनाव जीतने वाले nayab singh saini की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आई। nayab singh saini को अब एक जान से मारने की धमकी मिली है, जिसके बाद हरियाणा में माहौल गर्मा जाता है। दरअसल आपको बता दें कि nayab singh saini को एक बड़ी धमकी व्हाट्सएप के जरिए मिलती है। व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए nayab singh saini को जान से मारने की धमकी दी जाती है, जिसके बाद जींद के पुलिस अधीक्षक सुमित कुमार इस पूरे मामले की जांच पड़ताल करते हैं और जैसे ही जांच पड़ताल में खुलासे होते हैं तो सामने आता है कि इसमें एक आरोपी शामिल है जिसे गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि पुलिस अधीक्षक सुमित कुमार ने जानकारी दी है कि एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया है जिसने हरियाणा के मुख्यमंत्री nayab singh saini को जान से मारने की धमकी दी थी। आरोपी का नाम अजमेर है और पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए तुरंत एफआईआर दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल क्या है पूरा मामला, ये भी आपको बताते हैं। मामला तब सामने आया जब एक व्हाट्सएप ग्रुप सोमवीर राठी जुलाना हल्का में एक विवादित संदेश पोस्ट किया गया। संदेश में कहा गया, जो भी हरियाणा का मुख्यमंत्री बनेगा उसे गोली मार दी जाएगी, इसी प्रकार जैसे महात्मा गांधी को नाथूराम गोडसे ने मारा था। इस प्रकार की धमकी न केवल संवैधानिक प्रक्रिया का उल्लंघन है, बल्कि ये सार्वजनिक सुरक्षा के लिए भी खतरा है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ धमकी देने और आईटी एक्ट के तहत कार्यवाही की है, जिससे ये स्पष्ट होता है कि इस प्रकार की धमकियों को गंभीरता से लिया जाएगा। आपको बता दें, मुख्यमंत्री nayab singh saini ने हाल ही में कुरुक्षेत्र जिले की लाडवा विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर सत्ता में प्रवेश किया है। अब उनको जान से मारने की धमकी इसी आधार पर मिली है कि वो मुख्यमंत्री पद पर काबिज होने वाले हैं। अब देखना होगा कि क्या मुख्यमंत्री पद को लेकर जो होड़ है इससे भारतीय जनता पार्टी सुलझा पाती है या इसी में और उलझती हुई नजर आती है।